नमस्कार SMUZ में आपका स्वागत है, आज हमारे साथ हैं राजेंदर पानल कौतम जी, SMUZ में आपका स्वागत है, नमस्कार रहेंदर जी बात बताईए, अभी आमादली पार्टी के सौरफ भारदवाज ने दोजर उनिस के लिए बताया था कि अगर एवियम के चुनाव दोजर उनिस के अंदर होते हैं तो बीजे पी उसके बहुत बड़ा घोटाला कर सकती है, उसके बारे में क्या बोलेंगे कहां त पूरी कलोनी एक माइनोर्टी से है या स्टी की पर्टिकुलर किसी पार्टी से जुड़ी है और वहां वो बोट बैंक जो पूरी तरह से बीजे पी के खिराफ रहा है वो बोट अगर बीजे पी के पास 90 परसेंट जा रही है तो इसमें कोई संदे नहीं है और रहने वाले करें कि हमने तो बीजे पी को दिया ही नहीं है तो यह वोट बीजे पी को कैसे चला गया तो इसका मतलब यह हुआ सीधा सा कि वी एवियम में गड़े-बड़ी की पूरी संभावना रहती है और पिछले चुनाव में इतने भारी बहुमत के लिए एवियम का अच्छे से बा अधिने कहीं कॉंग्रेस और बीजेपी के अंदर एक आपसी समझोता हुआ कि भई हम यूपी हमारी और पंजाब तुमारा यह कहां से आगया हम आदमी पार्टी वाले इनको हराना जहूरी है और इसके लिए आप हमारा साथ दीजिए और उसमें उनोंने कहीने के आपसे अ अगर आप विरोध कर रहे हैं तो उसके लिए क्या चीजें कर रहे हैं 2011 को किस तरीके से इवियम से अटाना चाहेंगे हैं देखे हम तो निरंतर इवियम के खिलाफ आवास बुलंद कर रहे हैं लगातार हम इलक्षन कमिशन को भी हमने काया कि आप इवियम का इस्तेमाल ना जाहिए बात करते हैना तो जहां लग एवियमम में हो सकता है तो विवी पैट में भी हो सकता है इसलिए मैंने का हम ना भी विवियम पे पे भी भूसा नहीं है हम तो 25% की डिमांड हुए और इसमें रेड़म numéro 25% की गिंती मैनवली भी हो तब उसको डिगलियर गरजा चुन बाकि सारी पार्टी चारी हैं कि बैलेट से चुनाओ हो, इवियम से ना हो, उसके बावजूद, इलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया नजाने किसके दबाव में इवियम से ही चुनाओ कराने के लिए दबाव बनाई हुए है, तो संदे तो निशंदे बने गई बनेगा, चुकि यहां इतने बड़ी तादाद में लोग एक पर्टिकुलर किसी पार्टी से जुड़े वे लोग और जो कभी भी बीजेपी के नजदीक नहीं रहे और वहां अगर 90% से ज्यादा वोट काउंटिंग में बीजेपी का निकलतार, वहां के लोग कह रहे हैं कि हमने नहीं दिया प्रवड़ी की तमाम संभावनाएं हैं और वो हमारे जो मुखे प्रवक्ता हैं पार्टी के, सौरभ भारदवाज जी उन्होंने तो बकाइदा दिल्ली की विधान साबा में डेमोस्टेट करके दिखाए कि किस तरीके से उसका गलत इस्तिमाल बड़ा आसान है, तो मैं आप ते हमारे से सौगाज कलियान मंत्वी रहिंक अलकौतवम जी जिन्होंने बहुत अच्छे से बताया कि अगर एवियम से चुनाव होते हैं तो कहां कहां नुकसान हो सकता है भारत की जंता को